बहुत अच्छी शुरुआत हुई है। सबसे पहले आप सब लोगों की प्रेजेंस से, क्योंकि जिस टाइम पर ये लीडरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम प्लान किया जा रहा था, अभी तक जो भी एआईसीटी के साथ या उससे भी पहले जो Universal Human Values की ये यात्रा चली है, कई इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंसेज हुई हैं, जिसमें वाइस चांसलर्स और एजुकेशन के लीडर्स की पार्टिसिपेशन हुई है। आ, क्योंकि वो नेशनल लेवल या इंटरनेशनल लेवल की हुई है इसलिए संख्या ज़्यादा रही है, लेकिन किसी रीजनल प्रोग्राम में इस प्रकार की संख्या होना एजुकेशन लीडर्स की, ये वास्तव में हम सबके लिए बहुत ही एनकरेजिंग बात है। मैं याद कर रहा था कि इतने वाइस चांसलर्स पहले हमारे किस प्रोग्राम में आए हैं, तो 2014 फरवरी में हम लोगों ने इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें पंजाब टेक्निकल यूनिवर्सिटी में की थी, जिसमें सार्क कंट्रीज़ पर फोकस किया था। जैसे अभी नॉर्दर्न रीजन का है तो पाकिस्तान से, नेपाल से, भूटान से, बांग्लादेश से वाइस चांसलर्स थे, और पाकिस्तान से चार वाइस चांसलर्स, एक डीन एकेडमिक अफेयर और एक registrar, university of Lahore, university of Sindh, Peshawar, इन सबसे लोग थे। और उसके बाद आज इस प्रकार से नॉर्दर्न रीजन के इस सारे में, तो मैं आप सब लोगों का आभारी हूँ। और सबसे ज़्यादा इस सारे को करने का जो मौका दिया रेणु जी ने, और इन्होंने आते ही जो बात कही कि वैल्यू एजुकेशन की बात तो प्रैक्टिस से होगी, और आज पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ के कैंपस में कार फ्री डे है। हर महीने का लास्ट फ्राइडे जो है वो कार फ्री डे होता है, और वाइस चांसलर आज अपने रेजिडेंस से यहाँ वेन्यू तक पैदल चल करके आए हैं। ये इस वैल्यूज़ को कैसे प्रैक्टिस करना है, इसका एक बड़ा उदाहरण हम सब लोगों के सामने रखा है आप। और वैल्यू एजुकेशन में सबसे बड़ी बात है कि फैकल्टी को तैयार करना। फैकल्टी को केवल कंटेंट नहीं पता लगे, बल्कि वैल्यूज़ की इनकलकेशन कैसे होती है, वो चीज़ वो अपने लाइफ से, अपने प्रैक्टिस से शुरू करें। यही एआईसीटी के सारे प्रोग्राम का पर्पज़ रहा है, यही कोशिश रही है। इसलिए सबसे ज़्यादा एफर्ट जो एआईसीटी की यूएचवी टीम कर रही है वो फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स में कर रही है। तो मैं थोड़ा सा इस कोर्स के बारे में, आज का जो पर्पज़ है, फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम नॉर्मली आठ दिन के होते रहे हैं। कोरोना के दौरान हमने थोड़ा सा काफ़ी इनिशिएटिव लेकर के जूम पर ऑनलाइन प्रोग्राम्स किए। वो पाँच छः दिन के थे, मंडे टू सैटरडे पूरा पैक्ड रहता था, और उसके कारण से काफ़ी अच्छा उसका एक्सपीरियंस रहा। थोड़ा सा मैं आपसे शेयर करूंगा।
जनरली बात होती है कि ये चीज़ें तो स्कूल एजुकेशन की हैं, ये चीज़ें तो प्रीचिंग की हैं, ये चीज़ें तो डूज एंड डोंट्स बताने की हैं, डूइंग की हैं। uh, मैं आपसे शेयर करूंगा कि हम इसको जो हायर एजुकेशन में कर रहे हैं, तो हायर एजुकेशन में ये डूइंग पर या क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए उस पर नहीं है, बल्कि अंडरस्टैंडिंग पर है कि ये क्यों करना है और कैसे करना है, इसके बारे में है। और काफ़ी ज़्यादा बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपने दिया है कि कृष्ण को नहीं बुलाया या रावण को मारा तो अहंकार ने मारा, तो वो जो पीछे की जो थ्योरी है वो हायर एजुकेशन में ही समझ आ सकती है। इसलिए जो एफर्ट्स हायर एजुकेशन में हुए हैं वो मैं आपसे शेयर करूंगा, जो हम सब लोगों के लिए रेलेवेंट हैं, जो हम सब अपनी अपनी यूनिवर्सिटीज़ में जिसको इनिशिएट कर सकते हैं। ह्यूमन बीइंग जो है वो इस नेचर और एग्जिस्टेंस का इंटीग्रल पार्ट है। उसकी वैल्यू क्या है इस एग्जिस्टेंस में, यानी उसका रोल क्या है, ये उसको समझ में आए और उसके अनुसार उसके लिए क्या वैल्यूएबल है ये उसके ध्यान में आए, तो फिर वो अपने आप उसके बिहेवियर में एक्सप्रेशन होता है उसका। एक्चुअली जो माइंड में चल रहा होता है, माइंड में जो समझा होता है, जो उसकी अंडरस्टैंडिंग होती है, वही बिहेवियर में एक्सप्रेस होती है। कई बार हम वैल्यू एजुकेशन के टाइम पर बिहेवियर पर जब फोकस करते हैं तो ज़्यादा सफलता मिलती नहीं है। पेरेंट्स कहते हैं बच्चे सुनते नहीं हैं, टीचर कहते हैं बच्चे सुनते नहीं हैं, लेकिन बच्चों की कौन सुने इसकी तरफ ध्यान नहीं जाता, बच्चों के अपने मन में क्या चल रहा है। तो ये बात कही गई कि ये जो ह्यूमन बीइंग एक इंटीग्रल पार्ट है नेचर का, तो उसकी एक डेफिनेट वैल्यू है, उसका एक डेफिनेट रोल है। उस रोल को समझना, उसकी तरफ ध्यान जाना, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बाकी जो चीज़ें हम बिहेवियर जो हमारा होता है वो उसकी एक्सप्रेशन होती है, वो अलग-अलग टाइम पर, अलग-अलग सोसाइटी में, अलग-अलग जगह पर वो अलग-अलग हो सकती है, which is specific to that society, which is specific to that time, which is specific to that place. उसमें डिफरेंसेस भी हो सकते हैं, लेकिन उन डिफरेंसेस को ये सोचना कि वो एक दूसरे के अपोजिट हैं, ये तब समझ में आता है जब उसके पीछे की जो वैल्यू है वो अपने ध्यान में आती है, वो समझ में आती है। और इस कारण से एक्सप्रेशन की तरफ कम ध्यान देना, उसकी अंडरस्टैंडिंग की तरफ ज्यादा ध्यान देना, ये बात Universal Human Values के कोर्स में पहली बात ध्यान में लाते हैं। जब हायर एजुकेशन में हम लोग स्टूडेंट्स के साथ ये करते हैं कि this is one of the efforts to understand the participation in universal manner, कि जो हर जगह पर ह्यूमन बीइंग की ये वैल्यू है, वो एशिया में, ऑस्ट्रेलिया में, अमेरिका में, अफ्रीका में, यूरोप में, सब जगह एक जैसी होती है।
और उसमें डिफरेंस नहीं होता है, जो पीछे की जो अंडरस्टैंडिंग है उसमें नहीं रहता है। और जब वो समझ में आती है तो फिर हमें ये समझ में आता है कि अलग-अलग सोसाइटीज में एक्सप्रेशन जो है वो कैसे अलग-अलग है, क्यों अलग-अलग है, और आज के समय में, आज की ज़रूरत के हिसाब से, आज के एनवायरनमेंट में हम उस वैल्यू को कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं और अपनी उन वैल्यूज़ को कैसे फुलफिल कर सकते हैं। तो एक एग्जाम्पल के तौर पर कौशिक जी कह रहे थे ये नया नया स्क्रीन लगा है शायद इसलिए टाइम लग रहा है। <laughs> जैसे जो फीलिंग ऑफ ट्रस्ट है, ये एक यूनिवर्सल वैल्यू है रिलेशनशिप में। फीलिंग ऑफ ट्रस्ट ही अलग-अलग तरीके से एक्सप्रेस होती है, या तो फीलिंग ऑफ ट्रस्ट है या नहीं है। फीलिंग ऑफ ट्रस्ट है तभी आपका एक्सप्रेशन ऐसा होगा कि दूसरा व्यक्ति भी मेरे जैसा ही है, जैसी मेरे अंदर एस्पायरेशंस हैं, जैसी मेरी इंटेंशन है, वैसी ही इंटेंशंस, वैसी ही एस्पायरेशंस हर व्यक्ति की होती हैं, वो चाहे कहीं भी किसी भी सिचुएशन में हो। हर आदमी सुखी होना चाहता है, बच्चा भी, बूढ़ा भी, आदमी भी, औरत भी, अमेरिका वाला भी, हिंदुस्तान वाला भी, हिंदू भी, यहूदी भी, मुसलमान भी, ईसाई भी। ये जो चीज है, ये जब तक ट्रस्ट नहीं बनेगा एस्पायरेशन के लेवल पर, इंटेंशन के लेवल पर, तब तक फिर जो डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल है वो उसकी एक्सप्रेशन है, जो इक्वालिटी ऑफ जेंडर है ये उसकी एक्सप्रेशन है। लेकिन पहली जो मूल बात है वो फीलिंग ऑफ ट्रस्ट है। Trust is to be assured of other, कि जैसा मैं हूँ वैसा ही दूसरा है। वो जो डिफरेंस नजर आ रहा है वो एक्सप्रेशन में है, वो एस्पायरेशन में नहीं है। कि जिसको कहते हैं कि जो जैसे फैक्ट्री सेटिंग सबकी एक जैसी है, फैक्ट्री सेटिंग एक जैसी है, बाद में जो सॉफ्टवेयर करप्ट होता है या बाद में जो, अ, अपलोड हमने क्या किया है क्या नहीं किया है, कौन सी एप्लीकेशंस अपलोड की हैं, उससे अलग-अलग मोबाइल जो है अलग-अलग तरीके से बिहेव करते हैं। Otherwise factory settings human being में भी उसी तरीके से सेम है। तो इस फीलिंग ऑफ ट्रस्ट को जब हम एक्सेप्ट करते हैं तो फिर हमारे मन में इमीडिएटली ध्यान में आता है कि मैं जैसे दूसरे को खुश करना चाहता हूँ, दूसरा भी चाहता वही है कि वो भी मुझे खुश करना चाहता है। जैसे मैं दूसरे को नहीं कर पाता हूँ। The difference is of competence, difference is not of intention. So as an human being we have to differentiate between intention and competence. तो जब इंटेंशन पर ट्रस्ट होता है तो फिर हम जैसे अपनी कॉम्पिटेंस पर काम करते हैं वैसे हम दूसरे की कॉम्पिटेंस पर भी काम करते हैं। हम स्टूडेंट्स की कॉम्पिटेंस पर काम करते हैं, हम कोलीग्स की कॉम्पिटेंस पर काम करते हैं, but we don't doubt the intention of each other. ये एक एग्जाम्पल के तौर पर। और ऐसी जो फीलिंग्स हैं, कुछ डेफिनेट फीलिंग्स हैं, और उनके बारे में बच्चों को जब ध्यान में आता है तब फिर वो अपने अंदर वो देखना शुरू करते हैं कि ये डेफिसिट ऑफ ट्रस्ट है जो नहीं होना चाहिए, या कहाँ मुझे समझ में नहीं आ रहा है, तो उस पर वो फिर डायलॉग टीचर के साथ शुरू होता है। ये पूरा जो प्रोग्राम है वो डायलॉग बेस्ड है, वो प्रीचिंग नहीं है कि बच्चों ये करना चाहिए ये नहीं करना चाहिए। तुमको अपने अंदर ये दिखाई देता है कि नहीं। Everything is taught in this course as a proposal, not as an imposition कि ये करो ये नहीं करो। यही चीजें जैसे मैंने कहा कि ये जो फीलिंग ऑफ ट्रस्ट है, it is being expressed as the natural outcome है assuring the dignity of individual, natural outcome है जेंडर इक्वालिटी। अपने कॉन्स्टिट्यूशन में जो फ्रेटर्निटी की बात कही है तो उसको जो डिफाइन किया है कॉन्स्टिट्यूशन में, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of nation. तो यूनिटी और इंटीग्रिटी जो है वो इनहेरेंट तभी होगी जब फीलिंग ऑफ ट्रस्ट होगा। अगर फीलिंग ऑफ ट्रस्ट नहीं है तो फिर यूनिटी और इंटीग्रिटी जो है वो बातों में ही रह जाती है, वो हो नहीं पाती है। और जब हम ट्रस्ट को समझ जाते हैं तो फ्रेटर्निटी जो है वो नेचुरल होती है। और यही चीज़ें यूएन के जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनमें बातें कही गई। उसमें जेंडर इक्वालिटी की बात क्या कही गई, it is an expression of trust between genders and is natural once we understand trust. तो इस तरीके से एक एग्जाम्पल के तौर पर कि ये Universal Human Values है, जो ट्रस्ट की वैल्यू है, ये सारी दुनिया में एक जैसी है, सब जगह एक जैसी है, सब काल में एक जैसी है। महाभारत काल में भी ऐसी ही थी, ये मोहम्मद साहब के काल में भी ऐसी ही थी, ये ईसा मसीह के काल, काल में भी ऐसी ही थी, सब समय में एक जैसी रहती है। उसको हम Universal Human Values कहते हैं। और इसको हम जब अपनी लाइफ में जीते हैं, जब एक्सप्रेस करते हैं, तो चार लेवल्स पर हम एक्सप्रेस करते हैं। अपने इंडिविजुअल लेवल पर, परिवार के स्तर पर, समाज के स्तर पर और नेचर के साथ, पर्यावरण के साथ, कि ये सारा पर्यावरण मेरे उपयोग के लिए, तो मेरा भी रोल है इसके प्रति।
तो ये वैसा बना रहे इसकी सस्टेनेबिलिटी के प्रति। तो वो जो कि मैं इसका ध्यान रखूँगा तो ये भी पीढ़ी दर पीढ़ी मेरा ध्यान रखेगा। ये जो ट्रस्ट है ना सिर्फ मानवों के प्रति, ये प्राणी मात्र के प्रति। हाँ, हाँ, उतना इतना ट्रस्ट <laughs> इतना अपने को ध्यान में। तो ये वैल्यूज, ये जो सेट ऑफ वैल्यूज है, ये बहुत थोड़ी हैं, इनको आइडेंटिफाई किया जा सकता है, ये डेफिनेट हैं और इनको फुलफिल भी किया जा सकता है। जब हम समझ जाते हैं तो फिर उसको फुलफिल भी कर सकते हैं। और क्योंकि ये डेफिनेट हैं और बिल्कुल अनलिमिटेड नहीं है, तो इनका कंप्लीशन पॉइंट भी है, तो जिसको पूर्णता को प्राप्त करना वो चीज भी है। और ग्लोबल लेवल पर हम देखें तो तीन ही वैल्यूज हैं, ट्रुथ, लव एंड कंपैशन। और ये दुनिया में जब जब महापुरुषों ने किसी भी देश में किसी भी काल में उन्होंने जब जब सच्चाई का, ट्रुथ का, रियलिटी का साक्षात्कार किया है, तो उनको यही ध्यान में आया कि सत्य एक है, ट्रुथ इज वन। दूसरी बात कि प्रेम ही जो है वो वैल्यू है। जो अपोजिशन है, जो फीलिंग ऑफ अपोजिशन है, ये सस्टेनेबल नहीं है। सस्टेनेबल फीलिंग ऑफ लव ही है। और करना क्या है, उसकी जो एक्सप्रेशन है, expression of love is in compassion. तो सत्य, प्रेम और करुणा, चाहे हम बौद्ध दर्शन पढ़ें, चाहे वैदिक दर्शन पढ़ें, चाहे हम सिख दर्शन करें पढ़ें, दुनिया में चाहे इस्लाम दर्शन पढ़ें, चाहे हम क्रिश्चियन, जब हम उसकी गहराई में जाते हैं, एक्सप्रेशन अलग-अलग जगह अलग-अलग समय पर अलग-अलग तरीके से होगी, उसका अपना कॉन्टेक्स्ट होगा, उसके अपने रीजन होंगे, उसकी लोगों के पास अलग जस्टिफिकेशन होगी। लेकिन जब हमारा हायर एजुकेशन का विद्यार्थी उसको गहराई से समझेगा तो उसको अपने और दूसरे के बीच का जो अंतर है वो समझ में आएगा। इस बात को ध्यान में रखते हुए इसको फिर जीना कैसे, उससे फिर वो सारे विषय जो कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के हैं वो सारे विषय विद्यार्थियों को समझ में, इन सबको आज चाहे हम अपना कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ें, चाहे हम नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पढ़ें, चाहे हम यूजीसी का डॉक्यूमेंट है जो करिकुलम फॉर लाइफ स्किल्स, चाहे हम यूजीसी का डॉक्यूमेंट है मूल्य प्रवाह, चाहे अभी ये जो एआईसीटी का डॉक्यूमेंट है universal human values, value education का, और चाहे यूएनओ का है goals for a better world, इन सब के पीछे वो जो बात है वो उन वैल्यूज की है जो आज हम अपने परिवारों में, अपने स्कूल में जब नहीं करवा पा रहे हैं तो फाइनली जिम्मेवारी यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस की बनती है, क्योंकि फाइनल फिनिश प्रोडक्ट जो सोसाइटी को देना है वो हमारे यहाँ से जाना है। तो पैकेजिंग की मोहर हमारी है तो जिम्मेवारी हमारी बन जाती है कि कौन सी यूनिवर्सिटी से पढ़ के आया है, कौन से कॉलेज से पढ़ के आया है। इसलिए हमारे ध्यान में ये आने की बात है। ध्यान में आता है कि ये जो वैल्यूज हैं ये इस पर डिपेंड करती हैं कि हमारा वर्ल्ड विजन क्या है। वर्ल्ड विजन का मतलब है कि हम अपने बारे में और इस दुनिया के बारे में सोचते क्या है। अगर हमको ये पढ़ाया गया है कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट और स्ट्रगल फॉर सर्वाइवल, अगर ये हमारा वर्ल्ड विजन है तो फिर लव एंड कंपैशन नहीं हो सकता, फिर कंपटीशन ही होगा, फिर कॉपरेशन नहीं हो सकती। तो ये जो वर्ल्ड विजन है स्ट्रगल फॉर सर्वाइवल और सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, इसको अगर हम गहराई से देखेंगे, गहराई से सोचेंगे तो ये वर्ल्ड विजन सस्टेनेबल नहीं है। सस्टेनेबिलिटी यही है, we are part of one whole and we exist in coexistence, and in the existence में जो अंडरलाइंग हार्मनी है उस हार्मनी को हम देखेंगे तो तभी हमें समझ में आएगा कि each unit in this existence is related to each other. There is a relationship in this whole existence. वो वर्ल्ड विजन उस वर्ल्ड विजन से मैच नहीं करता है struggle for survival and survival of the fittest. तो उस वर्ल्ड विजन से शुरू करते हैं तो तब values, trust, respect, guidance, reverence, ये जो सारी केयर, ये जो सारी वैल्यूज हैं, ये ऑटोमेटिकली वो आगे बढ़ती है। और उससे फिर समझ में आता है कि मुझे इस वर्ल्ड विजन के हिसाब से, इस वैल्यूज के हिसाब से कौन सी स्किल सीखनी है, मुझे क्यों फिजिक्स पढ़नी है, मुझे क्यों मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़नी है, मुझे क्यों सोशियोलॉजी पढ़नी है, वो पढ़ के मेरा क्या रोल सोसाइटी में होना है। वो स्किल्स जो है, वो जो एफर्ट है, वो कंडक्ट है, वो तब सही होता है कि जब हमारा वर्ल्ड विजन और वैल्यूज वो उस डायरेक्ट वो समझ में आती है। अनफॉर्चुनेटली हमारे अभी तक के जो एजुकेशन एफर्ट्स रहे हैं उनमें स्किल्स पर, कंडक्ट पर, एफर्ट पर, ये करो, ये करने से ये सैलरी पैकेज मिलेगा, ये करने से ये सामान मिलेगा, पैसा मिलेगा, जॉब मिलेगी, बिजनेस चलेगा, उस पर पूरा ध्यान दिया गया है। लेकिन वो सब क्यों करना है, कैसे करना है, वो मिसिंग लिंक है।
और उसकी वजह से जो हो रहा है वो दिखाई दे रहा है हम लोग। पूरी एग्जिस्टेंस में बाकी जो रेस्ट ऑफ नेचर है, animal, plants, trees, soil, water, ये सब का जो वैल्यू है, इन सब का जो रोल है वो प्री डिटर्मिन्ड है। हर मैटर जो है वो अपने एटॉमिक स्ट्रक्चर के मुताबिक बिहेवियर रहता है। चांदी चांदी की तरह से, सोना सोने की तरह से, लोहा लोहे की तरह से, मिट्टी पानी सब अपने अपने। ट्रीज और प्लांट्स अपने सीड के हिसाब से बिहेव करते हैं, एनिमल्स अपने ब्रीड के हिसाब से, घोड़ा घोड़े की तरह से, हाथी हाथी की तरह से बिहेव करता है। लेकिन ह्यूमन बीइंग्स को जो फ्री विल है उसकी वजह से उसको अपना रोल खुद समझना होता है और जो समझ में आता है उसको वो एक्सप्रेस करता है। वो काम एजुकेशन का है। फैमिली में एजुकेशन, स्कूल में एजुकेशन, कॉलेज में एजुकेशन, यूनिवर्सिटी में एजुकेशन, और तब वो कंडक्ट जो है वो ह्यूमन कंडक्ट होता है। अगर Human Values, Human Values और ह्यूमन वर्ल्ड विजन ध्यान में आता है कि हमारा जो वर्ल्ड विजन है वो किस प्रकार का है। तो ये जो चीज़ है जिसको आजकल कई बार इंटीग्रल ह्यूमनिज्म के नाम से भी आ, कहा जाता है, इसकी तरफ ध्यान हमारी यूनिवर्सिटी में जाए। उसके लिए हमारी एजुकेशन ह्यूमन एजुकेशन होनी होगी। ह्यूमन एजुकेशन से होलिस्टिक ह्यूमन वर्ल्ड विजन। पूरी एग्जिस्टेंस में ये सब लोग सब जानते हैं कि nothing can be destroyed, nothing can be created. तो जब सबको सदा साथ रहना है तो लड़ झगड़ के साथ रहना है, कॉन्फ्लिक्ट के साथ रहना है कि हारमोनी के साथ रहना है, तो किसी से भी पूछेंगे, छोटे से बच्चे से भी पूछेंगे, बूढ़े से पूछेंगे, हर एक को का जवाब हारमोनी की तरफ ही आएगा। तो वो समझ में आना, तो उसके मुताबिक फिर आता है कि वैल्यूएबल क्या है। लड़ना झगड़ना वैल्यूएबल है, कंपटीशन वैल्यूएबल है या कॉपरेशन वैल्यूएबल है। और फिर कॉपरेशन के साथ रहने के लिए जैसी स्किल्स चाहिए, टीम स्किल्स हमने सिखाई नहीं स्कूल में, कॉलेज में, तो जब काम करने लगते हैं छोटे-छोटे प्रोजेक्ट में तो अच्छे-अच्छे पढ़े लिखों को कैसी कैसी टीम कॉन्फ्लिक्ट आती है, मैडम ने बताया ही है, क्योंकि उसको इम्पोर्टेंट नहीं समझा गया। जब हम पढ़ाते हैं तो इंडिविजुअल परफॉर्मेंस को सबसे ज़्यादा कौन फर्स्ट आया, किसको गोल्ड मेडल मिला, our individual performance is more important than our team performance. तो फिर उसमें से यही चीज़ निकलती। और अदरवाइज जब वैल्यूज और विजन ठीक होगी तो फिर डेफिनेट ह्यूमन कंडक्ट होगा और एक ह्यूमन सोसाइटी हम क्रिएट कर पाएंगे हर लेवल पर। और ये नहीं होता है तो जो हो रहा है कि वर्ल्ड विजन, वर्ल्ड व्यू जो है वो एजम्पशंस पर है, क्योंकि पढ़ा दिया किसी ने सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, और वो कहते हैं कि वो डार्विन ने भी ये नहीं कहा था, और डार्विन ने जो कहा था वो बॉडी के कॉन्टेक्स्ट में कहा था, बिहेवियर के कॉन्टेक्स्ट में नहीं कहा। वो कॉन्टेक्स्ट अलग था, शब्द भी अलग थे, लेकिन वो चला दिया सो दिमाग में बैठा है, और उसके कारण से वैल्यूज की बजाय टेंडेंसीज जो हैं वो आती हैं, और skills living for inhuman conduct आता है, और इनडेफिनेट कौन कब क्या कर देगा। तो लोग कहते हैं कि पहले सबसे ज़्यादा डर होता था तूफान का, भूचाल का, बाढ़ का, उन सब पर कंट्रोल कर लिया। और डर होता था जंगली जानवरों का, अब उल्टा हो गया कि जंगली जानवरों को हमसे डर हो गया। तो अब आज किस चीज़ का डर है? तो ह्यूमन बीइंग के इनह्यूमन बिहेवियर, और वो जो इनह्यूमन बिहेवियर है वो इनडेफिनेट कि आदमी जहां होगा वो पता नहीं वहां क्या कर देगा। उस चीज के लिए जिम्मेदारी एजुकेशन की है। वहीं से मामला स्टार्ट हुआ था, और हम ह्यूमन सोसाइटी की बजाय इनह्यूमन सोसाइटी की तरफ पहुंच गए हैं। और जिस तरीके के हालात दुनिया में, चाहे वो यूक्रेन में हो, चाहे फिलिस्तीन में हो, चाहे बाकी जगह हो, वो सब हम लोगों को दिखाएं, वो कहीं ना कहीं इस एजुकेशन में ये क्रूशियल मिसिंग लिंक है जिसकी जिम्मेदारी हम सब लोगों की मिलकर के उसको पूरा करने की है। तो फिर skills, definite human conduct, human society, ये चीज़ें बढ़ेंगी। इस काम को करने के लिए तीन स्टेप्स में एआईसीटी ने जो इनिशिएटिव लिया वो इस किताब में आपको जो भेजा गया था इनविटेशन, उसमें भी उसकी सॉफ्ट कॉपी है उस पूरे डॉक्यूमेंट की। इसकी बात हम स्टूडेंट्स के साथ करें और फर्स्ट ईयर में ही एक तीन क्रेडिट का फुल फ्लेज, जिसमें बाकायदा प्रैक्टिस सेशंस भी हैं, ट्यूटोरियल्स भी हैं और लेक्चर्स भी हैं। Two lectures per week, one tutorial और प्रैक्टिस सेशन पर वीक, इस प्रकार से उसको किया, या टू ट्यूटोरियल्स पर वीक, ताकि तीन क्रेडिट का वो बने। दूसरा, reinforcement and exemplification of living in harmony. सबसे अच्छा तो ये है कि जो पढ़ा रहा है वो खुद अपनी एग्जाम्पल से उसको बच्चों को ध्यान रखे, नहीं तो उस प्रकार की स्टोरीज, जिस तरीके की स्टोरीज मैडम ने अपने लेक्चर में कही कि चाहे हमको अपनी हिस्ट्री में, अपनी बड़ी किताबों में, रामायण में, महाभारत में, या जो भी दुनिया में जहाँ जहाँ पर भी वैल्यूज एक्सप्रेस की गई हैं उनके बारे में हो, हमारे लोकल रीजनल में बहुत सारी एनजीओज उस तरीके से काम कर रही हैं, उनका एक एक्सपोजर हो, हमारे इंडियन नॉलेज सिस्टम में उस तरीके की बहुत सारी एग्जाम्पल्स मिलती हैं। तो पहले उसको वो जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर होना, उन कॉन्सेप्ट्स को जब प्रैक्टिस हो रही है सोसाइटी में वो ध्यान में होना, हमारी ट्रेडिशंस में, और फिर उससे जब उसको चीज़ इनकलकेट होती है तो फिर मुझे कैसी स्किल सीखनी है जो ह्यूमन फ्रेंडली स्किल्स हैं और जो नेचर फ्रेंडली स्किल्स। फिर मैं जो टेक्नोलॉजी बना रहा हूँ तो उससे नेचर एक्सप्लॉइट ना हो। जो मेरे मैनेजमेंट मॉडल्स हैं जहाँ कहीं पर भी हैं, जिस भी किसी एनवायरनमेंट में हैं, वो एक्सप्लॉयटेटिव मैनेजमेंट मॉडल्स नहीं हैं। वो तब होगा nature friendly and human friendly skills and practice जब हमारे को पूरी तरीके से सही चीज़ क्या है उसकी तरफ हमारा ध्यान जाएगा और उसके बारे में और गहराई में जाने का एक एनकरेजमेंट होगा। और ये चीज़ कोई नई चीज़ हम लोग नहीं कर रहे हैं, और ये चीज़ ट्रेडिशन से आ, हम दुनिया के बाकी जगह पर भी और अपने हिंदुस्तान में बहुत जगह पर हम देखते हैं कि जिस किसी ने भी हमारे पूर्वजों ने सच्चाई को देखने की कोशिश की तो उनको ध्यान में आया कि सच्चाई एक है और उसको लव एंड कंपैशन से ही एक्सप्रेस किया जा सकता है। खुद को समझना और इस नेचर में जो हारमोनी है उसको समझना, उसको जीना, और जिससे एक जो हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के भी पहले पेज के पहले पैरे की पहली लाइन में लिखा है कि ये पॉलिसी किस लिए, to create just and equitable society. तो जस्ट एंड इक्विटेबल सोसाइटी के लिए जो एजुकेशन है उसके लिए पहले से ही अपने देश में काम चलता आया है, to have social systems for well being of all, जिसको सर्वे भवन्तु सुखिना कहते हैं, जिसको पंजाब में हम सरबत दा भला कहते हैं। और उसी से ही जो हमने जी ट्वेंटी में बोर्ड बहुत लगाया कि वसुधैव कुटुंबकम, लेकिन वो होगा कैसे और उसके नीचे की थ्योरी क्या है, तो क्योंकि दुनिया तो फिलिस्तीन और यूक्रेन बनी हुई है तो वसुधैव कुटुंबकम कैसे होगा। और फिर ये कि जैसा मैं बोल रहा हूँ वैसा ही तुम बोलोगे तब तुम मेरे हो, और जैसा मैं बोल रहा हूँ वैसे तुम वैसा नहीं बोलोगे तो तुम मेरे जैसे नहीं हो, तुम मेरे नहीं हो। तो अपने यहाँ जो बात कहेगी कि एकम सद विप्रा बहुधा वदन्ति, truth is one and it is being expressed by people in different ways, कि लोग इसको अलग अलग तरीके से कहते हैं। और जो मुझे समझ में आया है, जो मुझे सही समझ में आया है, वो सबको समझ आ सके उसमें उनका सहयोग करना, जबरदस्ती नहीं मनवाना। तो उसको कहा कि कृण्वंतो विश्वमार्यम, कि जो श्रेष्ठ है, जो एक्सेलेंस है, वो एक्सेलेंस सबको प्राप्त हो, उसमें सहयोग करना। तो this effort on universal human values in continuation with that tradition, ये जो Universal Human Values का जो काम है ये उसी परंपरा का हिस्सा है जो परंपरा जब से मानवीय जीवन शुरू हुआ है तब से चल रहा है। तो इसलिए कोई नई चीज़ ए आई सी टी ने नहीं बनाई है, जिन टीचर्स ने वो किताब लिखी है उन्होंने कोई नई चीज़ नहीं की है। This is just the part of tradition it's. थक गया?
मैनुअली कर दी। हाँ। तो हम लोग जो भी इसमें कोर्स कंटेंट है उसमें चार बातों का ध्यान रखते हैं। We say the guideline for this course. One is whatever we discuss with the students, it is universal in nature. Maybe I might have studied it in my own Ramayana or Mahabharata or Guru Granth Sahib or something like that. But it applies to whole world. It applies to all mankind. तो वो यूनिवर्सल है, वो ऐसी चीज नहीं हम डिस्कस कर रहे हैं कि जो सिर्फ भारत पे लागू होती है, जो सिर्फ पंजाब पे लागू होती है, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो ये वैल्यूज, ये Human Values हैं, ये यूनिवर्सल है। और दूसरा, ये रैशनल हैं। बच्चे को ये नहीं कहा जाता है कि ये इसलिए तुमको बता रहे हैं कि क्योंकि ये बाइबल में लिखा है, तुमको इसलिए बता रहे हैं ये गुरु ग्रंथ साहब में लिखा है, ये इसलिए बता रहे हैं क्योंकि ये ऋग्वेद में लिखा है। नहीं, तुम खुद अपने अंदर देखो, तुमको ये समझ आ रहा है कि नहीं, is it rational और not, does it appeal to human reasoning. तो जो हम बात कर रहे हैं वो वैश्विक भी है, वो तार्किक भी है। It is not based on dos and don'ts and blind beliefs कि नहीं ये हमारे कुल में चला आ रहा है इसलिए ऐसा ही करना है। सो इट, तुमको ये समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये बात student. Then verifiable, the student is verify these values on one's own right. खुद करके देखो, तुम जरा महीना भर दोस्तों के साथ कॉपरेशन से रह के देखो, कंपटीशन से रह के देखो, ज्यादा आगे बढ़ते हो, ज्यादा मजे से आगे बढ़ते हो कि कंपटीशन से ऐसा होता है। तो इस तरीके की चीजों को जो बात डिस्कस की जा रही है उस चीज को वेरीफाई भी किया जा सकता है, वेरीफाइएबल। जैसे साइंस में हम कहते हैं we talk about truth because it can be experimentally verified. तो we say there we talk about that truth which can be experientially verified, कि जिसको हम अपने अनुभव से वेरीफाई कर सकते हैं, ऐसी बात करना। And it leads to harmony, it leads to resolution of conflicts at all levels. Conflict resolution at the level of individual, at the level of family, at the level of society, at the level of nature. तो ये जो चार गाइडलाइंस हैं इस कोर्स कंटेंट की, यूनिवर्सल है, रैशनल है, वेरीफाइएबल है और लीडिंग टू हार्मनी। और फिर अब process of value education. Generally हम लोगों को जो आदत है कोर्स कंटेंट पढ़ाने की, तो हम कहते हैं कि ये किताब में लिखा है, इसको रट लो, इसको एग्जाम में कर दो, तो ये तीन क्रेडिट का कोर्स है, ए ग्रेड आ जाएगा, बी ग्रेड आ जाएगा, सी ग्रेड, डिपेंडिंग ऑन कि आपने क्या लिखा।
तो इसकी जो प्रोसेस बात करते हैं कि encourage the students to explore it within yourself. We don't ask them to accept it as it is. ये इसमें एक बात ध्यान में आप सबको आती होगी, हम सब के अंदर, ह्यूमन बीइंग के अंदर ये फैकल्टी है कि वो खुद में चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकते हैं, और उस सेल्फ एक्सप्लोरेशन की जो प्रोसेस है उसको एनकरेज किया जाता है। हु एम एंड आई, मैं क्या हूँ, मैं कौन हूँ, what is my purpose, what is my role, that means what is my role, my value with myself, what is my value with my body. तो जो इसका पहला चैप्टर है कि मेरा और मेरी बॉडी का क्या संबंध है। I am not body, I am conscious. तो कॉन्शियसनेस और बॉडी का आपस में संबंध क्या है? तो क्या हेल्थ जो है वो वैल्यू बनती है कि नहीं बनती? हेल्थ मेरे लिए वैल्यूएबल है कि नहीं? या टेस्ट और कुछ भी खाना पीना और सिर्फ खाना पीना और वो सब है। What is my value in my family, my role in my family, what is my role in society, what is my role in nature, existence. तो ये इसकी प्रोसेस है। एक सिर्फ किताब पढ़ना नहीं, किताब में जो लिखा उसको डिस्कस करना, मानना या नहीं मानना वो खुद पर बच्चे डिसाइड करें। It encourages students to discover what they consider valuable. Accordingly, they are able to discriminate between valuable and superficial in real situations in their life. फिर जब वो सोचना शुरू करते हैं तो सैलरी पैकेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या माँ बाप के साथ रहना ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसको वो खुद डिसाइड करने दीजिए। अभी तो उनको ऑप्शन ही नहीं दी गई, अभी तो माँ बाप ही ऑप्शन नहीं देते हैं। माँ बाप ही कहते हैं कि नहीं, जहाँ सैलरी पैकेज ज़्यादा वहीं जाओ, हम अपना देख लेंगे, मेदांता में चले जाएंगे, कहीं और चले जाएंगे। तो ये जो चीज़ है कि ध्यान दिलाना, ये इसमें सेल्फ एक्सप्लोरेशन का, and there is a reference point in every one of us that is called natural acceptance. हम सब के अंदर एक नेचुरल एक्सेप्टेंस नाम की फैकल्टी है कि कॉपरेशन से तुम्हारी कंटिन्यूअस ग्रोथ होगी या कंपटीशन से होगी। तो आपका नेचुरल जो आंसर है वो क्या आता है? Anger is the expression of strength और anger is the expression of weakness. तो जब एक्सप्लोर करना शुरू करते हैं तो ध्यान में आता है कि जब हम हेल्पलेस हो जाते हैं तब हम अपना वॉल्यूम ऊंचा करते हैं, तब हम गुस्से में बोलते हैं। It is an expression of weakness कि आप आराम से वो सॉफ्ट स्पोकन वाली बात कह रहे थे, आप फॉर्मली सॉफ्टली अपनी बात कह नहीं पा रहे हो, तो सो you become angry. इस तरीके के एग्जाम्पल्स के साथ स्टूडेंट्स को सेल्फ एक्सप्लोर करने के लिए एनकरेज करते हैं।
नेक्स्ट ये जो अभी कोर्स जिस शेप में पहुँचा है और जिस तरीके से इसकी सारी टीम इवॉल्व हुई है, इसकी अगर जर्नी को देखें तो आईआईटी दिल्ली में 1982 के फर्स्ट सेमेस्टर में आ, वहाँ एक प्रोफेसर थे मैकेनिकल इंजीनियरिंग के, professor Rishiraj Gaur, R R Gaur, और एक प्रोफेसर थे प्रोफेसर पी एल धर। ये दोनों मैकेनिकल इंजीनियरिंग के प्रोफेसर थे। प्रोफेसर आर आर गौड़ की डेथ हो गई 2019 में, प्रोफेसर पी एल धर हैं। उन्होंने एक कोर्स ऑफर किया था साइंस एंड ह्यूमनिज्म, और जिसका उनके मन में पर्पस था कि आईआईटी के सब बच्चे ऐसे देश विदेश चले जाते हैं और लाइफ में क्या करना चाहिए इसकी क्लैरिटी आईआईटी नहीं दे पा रही है, तो this is our responsibility to discuss these issues in. वही एफर्ट से 2001 में एमएचआरडी ने national resource centres in value education establish किए, आईआईटी दिल्ली में किए, एनसीईआरटी में किए और आईआईएम लखनऊ में किए। 2005 में ट्रिपल आईटी हैदराबाद ने पहली बार दो सेमेस्टर का मैंडेटरी कोर्स ऑफर किया। एक सेमेस्टर में कोर्स कंटेंट देते थे और दूसरे सेमेस्टर में पूरा प्रैक्टिस सेशन के तौर पे प्रोजेक्ट बेस्ड था वो दूसरे सेमेस्टर में। 2009 में यूपी टेक्निकल यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर प्रेमव्रत वाइस चांसलर थे, उन्होंने सारे कॉलेजेस में, आजकल उसको अब्दुल कलाम टेक्निकल यूनिवर्सिटी कहते हैं, उन्होंने ये कोर्स ऑफर किया था। 2011 में हम लोगों ने पंजाब टेक्निकल यूनिवर्सिटी में किया और 2012 में आ, बहुत अच्छी शुरुआत हुई भूटान में। भूटान के लोग हैं वहाँ, जैसे उन्होंने कहा कि मैं साइंस ऑफ हैप्पीनेस पढ़ाता हूँ, और वहाँ पर जो एक ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस का जो कॉन्सेप्ट है उसके साथ ये कोर्स काफ़ी अच्छा वो हुआ। तो वहाँ की क्वीन, वहाँ के जो एम्परर हैं, जो वहाँ के हेड ऑफ द स्टेट हैं, उन्होंने वहाँ की यूजीसी ने वहाँ के हायर एजुकेशन में भी और वहाँ के जो सिविल सर्विसेज हैं उसके ट्रेनिंग प्रोग्राम में भी इसको पूरी तरीके से इंक्लूड किया। भूटान में काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ा। फिर हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी हमीरपुर में शशि धीमान जी के समय पर हुआ। इस समय 2017 तक 40 यूनिवर्सिटी और 10 स्टेट्स में ये फाउंडेशन कोर्स के तौर पे चल चुका था। 2017 में एआईसीटी ने इसको नेशनल लेवल पर सारे इंजीनियरिंग कॉलेजेस के लिए इसको मैंडेटरी किया। इस समय पर लगभग सारी स्टेट्स में Delhi, UP, Punjab, Rajasthan, MP, Maharashtra, Gujarat, AP, Telangana, Tamil Nadu, Karnataka, Kerala, West Bengal, Orissa, almost every state में ये कोर्स एकेडमिक काउंसिल से अपनी अपनी यूनिवर्सिटीज में लोगों ने शुरुआत की है। इसके जो फायदे हुए हैं, पीछे। मैं कर हाँ। जो इंडिविजुअल्स ने शेयर किया अपना feedback, increase in clarity of purpose, happiness and prosperity. Prosperity का मतलब क्या है? A more inclusive, holistic and humane world vision, commitment towards excellence, increased productivity, feeling of responsibility towards development of society and nation, a deep sense of gratitude for commitment towards elders, human culture and religion, relief from confusion, peer pressure, tension and depression. ये जब बच्चे कोर्स करने के बाद अपना फीडबैक देते हैं उसकी एक समरी। और जो इंस्टीट्यूशंस ने फीडबैक दिया, वहाँ के प्रिंसिपल्स ने, वहाँ के हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स ने या टीचर्स ने, इंक्रीज्ड एम्प्लॉयबिलिटी ऑफ स्टूडेंट्स। ये तो हमको पीटीयू में ध्यान में आया कि बच्चों की प्लेसमेंट, क्योंकि वो जो प्लेसमेंट के लिए आते थे लोग तो उनको लगता था कि बच्चों की रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर, एटीट्यूड, क्योंकि उनको लगता है कि टेक्निकल स्किल्स तो हम खुद पढ़ा लेंगे, जो कुछ आप कॉलेज में पढ़ा रहे हो वो तो हमारे लिए ऑब्सोलीट है, असली प्रॉब्लम तो एटीट्यूड की होती है। Enhance responsibility and team work in students, better academic sincerity and increase voluntary attendance. बहुत सारे टीचर्स ने कहा कि इस कोर्स की वजह से ना सिर्फ इस कोर्स में अटेंडेंस बढ़ी, बाकी कोर्सेज में भी उनकी अटेंडेंस बढ़ी। Reduce faculty attrition, improved all-round participation and productivity, reduction in destructive tendencies, reduction in symptoms like depression, suicidal thoughts, etc. तो ये चीजें उसका एक नेचुरल आउटकम बनती हैं, इनको पढ़ाने की जरूरत नहीं पड़ती कि बच्चों ऐसा करो ऐसा ना करो, क्या हो रहा है क्यों हो रहा है तुम्हारे अंदर, इसको डिस्कस करने की बात होती। तो एक ब्रीफली कि इस सारे काम का जो विजन है वो human education for a human society, जैसा समाज हम चाहते हैं वैसा हम शिक्षा में वो चीज़ कर सकें। प्रोग्राम ये है, ये पहला स्टेप है वैल्यू एजुकेशन, कि वैल्यू का मतलब क्या है, वैल्यू क्या होती है, कैसे उसको देखना। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप अपने को करना है, जो अभी हम नहीं कर पा रहे हैं, वो है वैल्यू बेस्ड एजुकेशन। ये हमारी सारी physics, chemistry, sociology, economics, mechanical engineering, electrical engineering, ये वैल्यू बेस्ड हो जाए। आज तो वो जब जो हम पढ़ा रहे हैं, जिस तरीके से पढ़ा रहे हैं, वो सब सैलरी पैकेज के लिए ही पढ़ा रहे हैं, उसकी सारी जो मोटिवेशन है वो वही है, वो कैसे वैल्यू बेस्ड हो। और फिर तीसरी चीज़ है कि सोसाइटी में वैल्यू बेस्ड लिविंग, ये बच्चों के अंदर जो एक कमिटमेंट है वैल्यू बेस्ड लिविंग के बारे में, वो तीसरा स्टेप। इसकी प्रोसेस जो है वो सेल्फ एक्सप्लोरेशन है, नो डूज एंड डोंट्स। अब तक जो टीचिंग लर्निंग मटेरियल, अभी तक जो एफर्ट्स हुए हैं, सोलह बुक्स अब छप चुकी हैं अलग अलग उसके एस्पेक्ट्स पर, होलिस्टिक हेल्थ पर, ह्यूमन इकोनॉमिक्स पर, ह्यूमन साइकोलॉजी पर, सोशियोलॉजी पर। आठ कोर्सेज, आठ तरह के कोर्सेज, उसमें से कुछ स्वयं पर एआईसीटी ने कर दिए हैं अपलोड। ये फाउंडेशन कोर्स है Universal Human Values का, क्योंकि एआईसीटी ने अपने करिकुलम में ये किया है कि उन्होंने माइनर डिग्री भी अप्रूव की है कि 18 क्रेडिट्स अगर स्टूडेंट करता है तो वो अपनी normal MSc, BTech, MTech, MBA, BSc के साथ माइनर डिग्री भी ले सकता है। एनईपी में, यूजीसी में हो सकता है कुछ ज़्यादा क्रेडिट्स हों, जो भी हमारे रेगुलेशंस हैं उसके हिसाब से। तो माइनर डिग्री के लिए ये आठ कोर्सेज का बुके भी अवेलेबल है। बारह तरह के फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम है अलग अलग लेवल के, जिन्होंने पहले किया है तीन दिन का, पाँच दिन का, आठ दिन का, उस हिसाब से। इस समय इस सारे एफर्ट में से 500 से ज़्यादा वॉलंटियर टीचर्स और रिसोर्स पर्सन, इस सारे प्रोग्राम में यही रखा है, कोई भी टीचर रिसोर्स पर्सन जो एफडीपी में जाता है, कोई वॉलंटियर किसी भी तरह का कोई ऑनरेरियम नहीं लेता है। They are all doing pro bono as a gift to the society. और जब भी किसी इंस्टीट्यूशन में होता है तो होस्ट इंस्टीट्यूशन सिर्फ वेन्यू, रेजिडेंस अगर कुछ पार्टिसिपेंट्स के लिए है या फूड एक्सपेंसेस करते हैं, और बाकी टीचर्स जो हैं वो किसी तरीके का कोई ऑनरेरियम नहीं लेते हैं। और अभी तक जिनको सर्टिफाई किया है एआईसीटी ने, और ख़ास करके पिछले 2017 से 23 तक पिछले छः सालों में स्पीड काफ़ी बढ़ी है, कोरोना में और ज़्यादा टाइम मिला एफडीपी करने का, तो सत्तर हज़ार फैकल्टी को सर्टिफाई किया गया अलग अलग स्टेट्स में सब जगह। और एक सौ पचासी यूनिवर्सिटीज़ ने अब तक इंटरेस्ट शो किया है और उन्होंने यूएचवी सेल बनाए या यूएचवी कोऑर्डिनेटर बनाए और यूनिवर्सिटी कोऑर्डिनेटर बनाए। और टोटल जो रजिस्ट्रेशन इन एफडीपी में हुई है एक लाख चौदह हज़ार रजिस्ट्रेशन हुई हैं, जिसमें सर्टिफाई केवल सत्तर, क्योंकि इसका कोर्स चाहे ऑनलाइन या ऑफलाइन करना आसान नहीं है। आसान इसलिए नहीं है, पूरे सेशंस में बैठना पड़ता है और सिर्फ बैठना नहीं पड़ता है, उसमें पार्टिसिपेट करना पड़ता है, उसमें बार बार पोल्स होते हैं, उसका आंसर करना पड़ता है। तो उस तरीके से लगभग fifty percent, fifty percent, sixty percent जो है वो सर्टिफिकेशन का अभी तक का परसेंटेज रहा। तो अभी तक के जो एफर्ट्स है वो मैंने आपके साथ शेयर किए। Thank you, thank you.